यदि आपकी कोई निजी ज़मीन है और निजी ज़मीन पर जो कब्जा करने वाला है वो सरकार है, होता क्या है, किसी व्यक्ति की निजी ज़मीन है और निजी ज़मीन को जो है अपने परिवार में जो है किसी कारण मतभेद के चलते या उस व्यक्ति को जो है अगर उस क्षेत्र में वो वहाँ पर नहीं रह रहे हैं उसके चलते और ग्रामीणों की मिली भगत के चलते उस पर अगर कोई सरकारी योजना का जो है है ना, योजना का एक तरह से कोई भी निर्माण करा दिया गया, लेकिन आपकी वो निजी जमीन है। मैं आपको बता दूं आपकी निजी जमीन है। अगर आपके पास जमीन का दस्तावेज है, यानी आपके पास अगर उसका कागजात है, तो आप ये समझ लीजिए कि वो आपकी जमीन है। लेकिन अब तो उस पर सरकार का योजना यानी सरकारी जो एक तरह से कोई भी मकान है अगर वो बन गया है तो अब क्या हो सकता है, कैसे हो सकता है, मैं आपको बता दूं। तो देखें, अगर कोई सरकारी एक तरह से जमीन है और उस पर कब्जा 50 साल से ऊपर हो गया है तो सीधी सी बात ये आप समझ लें। देखें, ऐसी समस्या जब उत्पन्न होती है तो विकल्प एक ही बचता है और वो विकल्प है कि आप जो है सरकार के ऊपर केस फाइल करेंगे, यानी उसमें सरकार के ऊपर आप जो है टाइटल का दावा करेंगे। और उसमें होता है कि सरकार पर जो केस करेंगे तो सरकार के जो अधिकारी हैं, ऐसा कार्य उन्होंने क्यों किया, ऐसा अगर है ऐसा कार्य जो है उनको जवाब देना पड़ता है। अगर गलती हुई है तो मुआवजा की भी मांग होगी। अगर मान लेते हैं ठीक है, सरकारी जो योजना है, जो मकान है, अगर आप जो है नहीं चाहते हैं कि वो हटे, लेकिन आपको सरकार के तरफ से जो है एक तरह से अधिक मात्रा में जो कीमत है, वास्तविक कीमत है, उससे कई गुना जो है ज़्यादा अगर मुआवजा दिया जाता है, तो अगर आपको स्वीकार करने के लिए तैयार हैं तो मुआवजा का भी आदेश हो सकता है कि आपको पैसा दिया जाएगा। देखें, किसी का भी निजी जमीन है, निजी जमीन मतलब निजी है, सरकार ले ले या कोई अन्य ले ले, जिसके पास उसका प्रूफ रहेगा, जिसके पास उसका डॉक्यूमेंट रहेगा। सरकार के लिए भी कानून है कि भूमि अधिग्रहण कानून के तहत आइए और उसके बाद भूमि जो जमीन है उसका अधिग्रहण कीजिए और जिसकी भी निजी जमीन आती है उसको जो है एक तरह से चार गुना मुआवजा जो है वो प्रदान कीजिए। तो ये करना सरकार को है। अगर सरकार बिना अधिग्रहण किए हुए अगर किसी के निजी जमीन को ही सरकार ही कब्जा करना शुरू कर दे तो आम लोगों का क्या होगा? आम लोग जो एक दूसरे से परेशान हैं, अब यहाँ पर वो काम सरकार करने लगे तो ऐसा तो संभव ही नहीं है। तो अगर किसी की गलती के चलते होता है, है ना, तो उसमें जो भी आप है आप दावा कर सकते हैं, आज भी दावा कर सकते हैं। आप सिविल कोर्ट में सरकार को जो है सिविल कोर्ट में जाकर सरकार के ऊपर केस फाइल कर सकते हैं, सरकार को नोटिस भेज सकते हैं, सरकार से जवाब मांग सकते हैं कि आखिर मेरे जमीन पर ये निर्माण क्यों कराया गया, मेरे जमीन पर ये भवन क्यों बनाया गया, मेरे जमीन पर ये रोड क्यों निकाला गया, मेरे जमीन पर ये कार्यालय क्यों बनाया गया। तो जो भी है, जो भी है, आपको अगर आपत्ति है, आपके पास कागजात है तो आप दावा पेश कर सकते हैं। और जिस दिन कोर्ट का आदेश आ गया, आ गया तो या तो आपको जमीन प्राप्त मिलेगी या आपको उसका कई गुना मुआवजा जो है देने का एक तरह से सरकार को आदेश दे दिया जाएगा और आपके खाते में मुआवजा आएगा। देखें, बहुत के मन में सवाल होता है कि सादा कागज पर जो है, अगर मान लेते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो जमीन का अगर मान लेते हैं बंटवारा किया, वो क, कैसे किया, तो वो कर लिया सादा कागज पर, है ना, सादा कागज पर जो है जमीन का बंटवारा कर लिया। तो क्या ये पॉसिबल है कि सादा कागज पर जो है जमीन का बंटवारा हो जाए और उसका मान्यता हो? मैं आपको बता दूं, अगर सादा कागज पर कुछ भी कर लेंगे ना, तो ना तो उसका दाखिल खारिज होगा, ठीक है, दाखिल खारिज होगा, ना उसके आधार पर आप जो है कहीं भी दावा कर सकते हैं। सवाल है, चार भाई और पिताजी ने 2002 में आपसी सहमति से पंचनामा जमीन बंटवारा सादा कागज किया, जिस पर सभी भाई ने सिग्नेचर है और फाइव अदर पर्सन का सिग्नेचर है, मुखिया और सरपंच का नहीं है। दो भाई जो है यहाँ पर एनएच के किनारे जमीन मिला, दो भाई को जो है यहाँ पर खेती वाला मिला, दो भाई दबंग है, अभी दाखिल खारिज म्यूटेशन नहीं हुआ। फिर पापा चाचा पार्टीशन सूट यहाँ पर जो है कर दिए हैं। जमीन अभी दा, दादा के नाम पर है, हम लोगों को रोड के किनारे यहाँ पर महंगा जमीन नहीं है, तो पार्टीशन सूट से क्या बिल्कुल होगा। देखें, जो जमीन है उसमें सबका हक है, सबका हक है। अब ये कहेंगे कि हम एनएच के किनारे लेंगे और कोई व्यक्ति जो एनएच के किनारे नहीं लेगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। आप अगर एन कहीं पर एनएच की जमीन है या जितनी जमीन, अब तो पार्टीशन सूट हो गया, अब तो जितनी जमीन है उसको उतने टुकड़ों में बांट दिया जाएगा। चार हिस्सेदार हैं तो जितने छोटे मिल रहे हैं, बस छोटा ही है तो छोटा ही मिलेगा। तो सभी जो प्रॉपर्टी है उसको कितने चार हिस्सों में बांट दिया जाएगा। अगर चार भाई हैं तो चार हिस्सों में जमीन को जो है बांट दिया जाएगा, अलग अलग कर दिया जाएगा। अब है कि जमीन में जो है बहन मांग रही है हक, तो क्या 20 साल बाद हक मिलेगा? सवाल है, मेरे पिताजी के पास 10 एकड़ जमीन थी, पिता ने 2001 में 4 एकड़ जमीन मेरे नाम पर और 3 एकड़ जमीन मेरी माँ के नाम पर कर दी। अभी मेरी बहनें हिस्सा मांग रही है, पिताजी अब जीवित नहीं है, मेरी 3 बहनें हैं, माँ है, सभी जमीन। अब देखें, मैं आपको बता दूं, ये देखना होता है कि पिताजी का जो एक तरह से पिताजी का जमीन जो है यदि पैतृक है, पिताजी का जमीन यदि जो है पैतृक संपत्ति है तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। नहीं तो अगर पिताजी का जमीन पैतृक संपत्ति नहीं है, उनका अर्जित संपत्ति है, उन्होंने खुद अपनी कमाई से संपत्ति खरीदा है, तो बहन को अब जो पिता कर गए है ना, चार एकड़ जमीन जो है एक तरह से जो आपको मिल गया, उसको छोड़कर बहन सारी जमीन में शेयर ले सकती है। माँ अगर माँ के नाम कर दिया गया, माँ भी आपको दे दे तो फिर उससे भी नहीं ले सकती है। दस एकड़ जमीन है तो चार एकड़ प्लस तीन एकड़, बाकी बचा तीन एकड़, उस तीन एकड़ में फिर आपका भी हक होगा, आपकी तीन बहनों का भी हक होगा। तो इस तरीके से जो है यहाँ पर अगर ये संपत्ति अर्जित है तब तो किसी का अधिकार नहीं होगा, खास करके पैतृक संपत्ति है, ठीक है, पैतृक संपत्ति है तो उस केस में क्या होता है कि पूर्वज से प्राप्त संपत्ति है, बहनों का भी अधिकार है, बहन भी दावा कर सकती है, बहन भी अपना हक ले सकती है। जमीन खरीदने के बाद यदि रजिस्ट्री जो है यहाँ पर करने से अगर मना कर दे तो क्या करें? सीधी सी बात है कि मान लेते हैं जमीन अगर आप खरीदते हैं, ठीक है, जमीन अगर खरीदते हैं, अभी के समय में क्या होता है, कोई भी व्यक्ति कहीं जमीन खरीदता है तो एग्रीमेंट करा लेता है, ठीक है, मतलब एक कॉन्ट्रैक्ट का पेपर जो है वो बनवा लेता है और उसमें सारा कुछ मेंशन कर देता है, आपने क्या खरीदा है ना, क्या खरीदा, उसमें कितना पैसा देना है, कितना पैसा जो है देना है, कितना आपने जो है यहाँ पर एडवांस किया, ये सारा कुछ मेंशन रहता। तो ये बना लेने के बाद होता है कि अगर वो मुकर जाएगा तो आदमी उसके ऊपर केस कर देगा और कोर्ट से आदेश आ जाएगा कि जाकर जमीन लिखो अगर पैसा लिया है तो। अगर पैसा लिया है तो जाकर जमीन लिखना पड़ेगा, नहीं लिखेंगे तो फिर एक बार आपको डेट जो है खुद कोर्ट के द्वारा मुहैया किया कराया जाएगा। अगर नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिक उस व्यक्ति के नाम से कागज बन जाएगा, तो फिर आप ऐसे भी कुछ नहीं कर पाएंगे, है ना, कि अगर आप ऐसे ही जो है हो सकता है कि आपके ऊपर जो है एक्शन भी लिया जाए। तो ये करना गलत है, किसी को धोखा देना, किसी के साथ फ्रॉड करना तो अपराध हो गया, ठीक है। अगर मान लेते हैं कोई व्यक्ति, हाँ, लेकिन आपके पास पूरा एग्रीमेंट लोग क्यों बनाते हैं, प्रूफ है कि मैंने पैसा दिया है, मैंने पैसा दिया, कितना दिया, कैसे दिया, सारा प्रूफ है आपके पास। तो आपके पास प्रूफ है तो आप दावा पेश करेंगे। कोई अगर आपके साथ छल कर रहा है, दादागिरी कर रहा है, तो कुछ पल के लिए कर सकता है, ठीक है, कुछ पल के लिए आपको परेशान कर सकता है, आप टेंशन में आ सकते हैं, लेकिन एक समय आएगा जो वो व्यक्ति बर्बाद होकर रह जाएगा।
सवाल है कि बड़ा भाई ने चोरी से हिस्से की जमीन को बेच दिया, अब क्या करें? तो देखें, अगर मान लेते हैं कोई जमीन जो है चोरी से अगर बड़ा भाई ऐसा कर दिया है तो बड़ा भाई जो है अभी लग रहा होगा कि बड़ा भाई को कि मैं तो बड़ा काम कर दिया, मुझसे जमीन नहीं ले पाएगा। सवाल है यहाँ पर कि सर नमस्कार सर, हमारे पिताजी ने सन 1980, देखें इसे कुछ भी होने जाने वाला है नहीं, है ना, यानी 1980 में जमीन जो है हमारे बड़े भाई आ, के नाम जो है कर दी गई थी, जब हमारे बड़े भाई की उम्र आठ वर्ष थी। उसके पश्चात अंतिम भाइयों का जन्म और वर्तमान में आ, हम चार भाई हैं और बड़े भाई ने जमीन को चोरी से बेच दिया, कि मतलब उस समय उनके नाम जमीन कर दी गई थी। देखें ऐसे भी हमारा कानून ये कहता है कि आखिरकार जो किस कोई भी जमीन जो है अगर किसी को मान लेते हैं कि दिया गया है और वो घर का बड़ा है और उसको किसी के मार्फत दिया गया है, तो किसी को अगर कोई संपत्ति अर्जित संपत्ति दिया जाता है तो उस पर उसका कानूनी अधिकार तो होता बनता है, इसीलिए कि वो उसको दिया गया, बाकी भाइयों का जन्म नहीं हुआ था। अब है कि उसमें क्या रीजन था, क्या कारण था, वो सभी दस्तावेज सिचुएशन को देखने के बाद पता चलता है। इसलिए कि जो डॉक्यूमेंट है, मान लेते हैं कि जो डॉक्यूमेंट में है उसमें बड़ा भाई आ, एक तरह से छोटा था और कोई नहीं था, इसलिए मजबूरी थी उन्हीं के नाम करना, तो बड़े भाई, इसलिए तो बड़े भाई के संपत्ति में छोटे का तो कानूनी अधिकार भी होता है। अगर जो है बड़ा भाई भाई गार्जियन के रूप में एक तरह से कार्यरत हो, सभी संपत्ति का देख रेख करते हो, तो उनको अगर वो अपनी संपत्ति भी खरीदते हैं अपने नाम पर तो उनको छोटे को देना पड़ेगा। तो इसीलिए अगर मामला अगर कोर्ट में पेंडिंग है तो अगर आपने दावा पेश कर दिया है, चोरी से अगर बड़ा भाई ने संपत्ति को बेच दिया है, तो कानूनी रूप से सर तत्व, सभी तथ्य को देखने के बाद, सर इस सिचुएशन को देखने के बाद हो सकता है कि आपके पक्ष में फैसला हो। अब है कि माँ और पिता के नाम की जमीन को भाई अपने नाम करा ले तो क्या करें? तो मैं आपको बता दूं कि जो एक तरह से जमीन है, माँ है और पिता के नाम है जमीन है, अब कोई भाई है, यहाँ पर देखें समस्या वही है कि भाई अपने नाम करा लेता है, तो अगर इस प्रकार का कोई भी धोखा करता है तो वो क्षण भर के लिए धोखा है, लेकिन अभी कहीं ना कहीं आपको समस्या तो उत्पन्न होगा ही, समस्या का सामना भी करना पड़ेगा। अब है कि अपने नाम से अगर करा लिया है तो अपने नाम से अगर म्यूटेशन करा लिया है, रसीद कटा लिया है, दाखिल खारिज करा लिया है, तो मैं आपको बता दूं ये सभी अगर जो कार्य अगर किए गए हैं, है ना, तो इस म्यूटेशन को रद्द करने के लिए आपको जो है म्यूटेशन अपील केस आप जिला कलेक्टर के पास जो है, है ना, या यानी एडीएम के पास जो है, एडीएम कोर्ट में आप करेंगे, ताकि वो गलत तरीके से जो म्यूटेशन करा लिया है, उसमें जो धोखा किया है, फर्जीवाड़ा किया है, उसको आप जो है तोड़ सके। इसलिए कि माँ और पिता के नाम संपत्ति है, बड़ा भाई अपने नाम करा लेता है, भाई अपने नाम करा लेता है, जबकि और भाई है और हिस्सेदार हैं, उनका भी कानूनी अधिकार होना चाहिए। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो से वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।